है कैथोड रे ऑसिलोस्कोप। हेडिंग लिखिए cathode ray oscilloscope, CRO, cathode ray oscilloscope. नहीं हो रहा जी बेटा। कैथोड रे ऑसिलोस्कोप इस तरह की मशीन होती है, बड़ी सी, इसे बहुत सारी नॉब्स होती हैं और एक डिस्प्ले होता है। We are interested in display. Cathode ray oscilloscope, इसको सीआरओ कहते हैं, एब्रीविएशन क्या कहते हैं इसको? सीआरओ, कैथोड रे ऑसिलोस्कोप। ये एक मेजरिंग डिवाइस है, इस पे हम तीन चीजें मेजर कर सकते हैं। हम इस पे टाइम मेजर कर सकते हैं, we can measure time, it is use to find the time और टाइम पीरियड और फ्रीक्वेंसी। इससे हम दो चीजें मेजर कर सकते हैं, एक चीज कैलकुलेट कर सकते हैं। It is use to find, it is use to find time period और टाइम। देखो इससे हम क्या कर सकते हैं, टाइम पीरियड या टाइम फाइंड आउट कर सकते हैं। इससे हम वोल्टेज फाइंड आउट कर सकते हैं और फ्रीक्वेंसी कैलकुलेट कर सकते हैं। We can calculate frequency by using CRO, cathode ray oscilloscope. ये आपने ओ लेवल में पढ़ा था, इसको रिफ्रेश करो ना, सही हो जाएगा। Stop. CRO, cathode ray oscilloscope, diagram बनाने की जरूरत नहीं है, डब्बा है और इस पे इस तरह की चीजें, सीआरओ, सही है, ओके। हाँ बेटा, ये सीआरओ की डब्बा होता है, ये बनाने की जरूरत नहीं है। अगर इसकी सिमुलेटेड डायग्राम देखें तो ऐसी होती है। ये पता होना चाहिए, it is use to find, क्या चीज मेजर कर सकते हैं, टाइम, वोल्टेज, फ्रीक्वेंसी। हम वो टाइम मेजर कर सकते हैं जो बहुत करीब करीब है। फॉर एग्जाम्पल, साउंड जा रही है और एको आ रही है, बहुत कम टाइम है ना, बहुत कम टाइम भी मेजर कर सकते हैं हम इसके ऊपर। अच्छा बेटा, उसके बाद क्या है नो, अगर आप इसकी सिमुलेटेड डायग्राम देखें तो ये इस तरह की है। ये इस पे जो ग्रिड होती है, मैं इस पे इंटरेस्टेड हूं। डिस्प्ले सीआरओ, इसकी सिमुलेटेड डायग्राम है। अच्छा बेटा, सीआरओ क्या होता क्या है, आप जरा सुन लें गौर से। सीआरओ में ये बेसिकली ग्राफ होता है, ये होता है वाई एक्सिस, ये होता है एक्स एक्सिस। आप समझो ये ग्राफ है, ये वाई एक्सिस है। बेसिकली इसमें क्या होता है, voltage, voltage is taken along Y axis, और ये, ये एक्स एक्सिस जो होता है ना, ये होता है टाइम एक्सिस, टाइम एक्सिस। तो सीआरओ की स्क्रीन पे डिस्प्ले पे ग्रिड बनी होती है, ग्रिड, ग्रिड में डब्बे बने होते हैं, ग्रिड बनी होती है। मेरे ख्याल से आपको कलर नजर नहीं आ रहा, ये ग्रिड बनी होती है। और ये जो होता है वाई एक्सिस क्या है, ये वोल्टेज एक्सिस है, और ये क्या है बेटा, ये टाइम एक्सिस है। सीआरओ पे वाई एक्सिस पे वोल्टेज होती है, एक्स एक्सिस पे टाइम होता है। नजर आ रहा है वहां पे? नहीं नजर आ रहा, मैंने इस तरह लिख दिया, ये वोल्टेज लिखा हुआ है बेटा, जिनको नजर नहीं आ रहा उनके लिए लिखता हूं वोल्टेज, यहां पे टाइम। सीआरओ की screen is a graph of voltage against time. CRO की स्क्रीन क्या होती है, it is a graph of voltage against time.
सीआरओ की ग्रिड के ऊपर, डिस्प्ले के ऊपर ग्राफ बना होता है और ये किस चीज का होता है? वोल्टेज अगेंस्ट टाइम। जी बेटा आप क्या कह रहे हो? पिछली स्लाइड पे जाऊं बेटा, पीछे भी तो ये डायग्राम थी। अच्छा पीछे क्या लिखा हुआ था? पिछली स्लाइड पे ये लिखा हुआ है, देख लो। CRO, cathode ray oscilloscope, it is used to find the time और time period, voltage and frequency. आप ये तीन चीजें फाइंड आउट कर सकते हो, दो तो डायरेक्टली मेजर कर सकते हो, एक कैलकुलेट कर सकते हो। CRO is used to find what? Time period और टाइम और वोल्टेज और frequency. We can calculate frequency. It is a measuring device जिसपे हम तीन चीजें फाइंड आउट कर सकते हैं बेटा। It is used to find time period, voltage and frequency. सही है, आगे चलूं। ये होता है जी ऐसा, सीआरओ की स्क्रीन पे ग्राफ बना होता है, बस आप इस पे इंटरेस्टेड हैं। ग्राफ, ये जो डिस्प्ले होता है इस पे ग्रिड बनी होती है, ग्राफ होता है। ये वोल्टेज एक्सिस होता है और ये एक्स, एक्स एक्सिस जो होता है वो टाइम एक्सिस होता है। क्लियर है ना? और बहुत सारी नॉब्स होती हैं, हम बाद में बात करते हैं इसकी। बेटा I am interested on the display only, in the display only. ये डिस्प्ले है जी, सीआरओ की स्क्रीन का ये डिस्प्ले है। <clears throat> यहां पे क्या है? यहां पे है वोल्टेज, यहां पे क्या है? टाइम। ये जो एक डब्बा है ना, एक डब्बा, इसको बोलते हैं वन डिवीजन या वन सेंटीमीटर। ये वन डिवीजन है और, और वन सेंटीमीटर है। वाई एक्सिस के अलोंग भी, एक्स एक्सिस के अलोंग भी। इसको वन डिवीजन या वन सेंटीमीटर कहते हैं। वन डिवीजन और वन सेंटीमीटर। सीआरओ की स्क्रीन पे जो ग्रिड होती है उसके एक डब्बे को क्या बोलते हैं? उसके डब्बे को बोलते हैं वन डिवीजन और वन सेंटीमीटर। ये ग्राफ होता है बेसिकली। अच्छा बेटा, अब मेरी बात जरा गौर से सुनिए। जब भी आपने ग्राफ बनाना है तो आपको सबसे पहले एक्सिस चूज करने पड़ते हैं ना। वाई एक्सिस चूज कर लिया वोल्टेज है, एक्स एक्सिस चूज कर लिया टाइम है। उसके बाद क्या करते हैं आप? उसके बाद स्केल लेते हैं ना, स्केल, स्केल लेते हैं। एक्स एक्सिस का भी स्केल लेते हैं और वाई एक्सिस का भी स्केल लेते हैं। तो पहले सबसे पहले एक्सिस चूज करने के बाद हम क्या करते हैं, वी चूज अ स्केल, हम स्केल लेते हैं। बेटा the scale of X axis, scale of time axis, time axis को बोलते हैं टाइम बेस्ड सेटिंग्स। क्या बोलते हैं? इसका नाम हमने रख लिया time base settings. What is time based setting? It is scale of time axis. Time axis के स्केल को हम बोलते हैं टाइम बेस्ड सेटिंग्स। क्या बोलते हैं इसको? Time based settings. Scale of X axis is called time based settings.
अच्छा, for example time based settings की वैल्यू क्या है जी? ये इस तरह लिखा हुआ है 50 एम एस पर डिवीजन, ऐसे लिखा हुआ है, या ऐसे भी हो सकता है, या ऐसे लिखा हुआ है 50 M S centimetre minus one. इन दोनों का एक ही मतलब है कि एक्स एक्सिस के अलोंग एक डब्बा, एक डब्बा, एक डिवीजन, एक सेंटीमीटर, एक डिवीजन या एक सेंटीमीटर कितने टाइम को रिप्रेजेंट कर रहा है? 50, it is not metre second, it is millisecond. 50 millisecond. एक बॉक्स किसके इक्वल है? मतलब वन बॉक्स, वन बॉक्स और वन डिवीजन और वन सेंटीमीटर कितने टाइम के इक्वल है? 50 मिली सेकेंड्स के इक्वल है। इसका यह मतलब है। अगर मेरी टाइम बेस की नॉब होती है, अच्छा हम खुद नहीं ग्राफ बना रहे होते, ये मशीन बना के देती है, हम तो नॉब घुमा रहे होते हैं। तो बेटा इसका क्या मतलब है? टाइम बेस्ड सेटिंग अगर 50 पर है, इसका ये मतलब हुआ कि एक डब्बा अलोंग टाइम एक्सिस कितनी, कितने टाइम चेंज के इक्वल है? 50 मिली सेकेंड्स के इक्वल है। मतलब यहाँ पे जीरो है ना, तो यहाँ पे क्या लिखा होगा? 50, यहाँ पे क्या लिखा होगा? 100 millisecond, 150 millisecond, 200 millisecond, 250 millisecond, ऐसे भी हो सकता है। आप यहाँ से भी स्टार्ट कर सकते हैं, you can start from here, यहाँ से भी स्टार्ट कर सकते हैं। वैसे बेहतर यही है यहाँ से स्टार्ट करें, इसको जीरो से स्टार्ट करें, 150, क्योंकि टाइम तो नेगेटिव नहीं होगा ना, 300, 350 एंड सो ऑन। तो बेटा the scale of X axis को क्या बोलते हैं? Time based settings. What is time based setting? The scale of X axis, the scale of time axis. अगर आपकी टाइम बेस्ड सेटिंग्स ऐसे गिवन है, टाइम बेस आपको गिवन है, फॉर एग्जांपल टाइम बेस आपको गिवन है, time base is 20 microsecond per centimetre, per centimetre, 20 microsecond per centimetre. क्या मतलब है इसका? कि टाइम एक्सिस के अलोंग एक डब्बा 20 माइक्रोसेकेंड्स के इक्वल है, 20 माइक्रोसेकेंड्स के इक्वल है। फिर ये 50 50 नहीं है, एक डब्बा 20 के इक्वल है। इसको मिटा के बताऊं जी बेटा, अगर एक डब्बा 20 के इक्वल है तो क्या हो जाएगा? हम कैसे लिखेंगे यहां पे readings? All of you please. अब एक डब्बा 20 के इक्वल है तो यहां पे क्या आ जाएगा? 20, 0, 20, 40, 60, 80, 100 and so on, microseconds, microsecond. अगर आपकी टाइम बेस्ड सेटिंग यूं गिवन है तो बेटा एक्स एक्सिस के स्केल को क्या बोलते हैं? Time based settings. X axis के स्केल को क्या बोलते हैं? Time based setting. It is time based setting, the scale of X axis. Get it? लिख लिया। अब वाई एक्सिस का स्केल, वाई एक्सिस का स्केल क्या होता है? The scale of Y axis.
Scale of Y axis, इसको क्या बोलते हैं? इसका नाम है, इसको बोलते हैं वाई गेन, वाई गेन भी कहते हैं और वोल्टेज गेन भी कहते हैं इसको, वोल्टेज गेन, वाई गेन और वोल्टेज गेन, और एक और नाम भी है, और वाई सेंसिटिविटी, वाई सेंसिटिविटी, इसको वाई गेन भी कहते हैं, वोल्टेज गेन भी कहते हैं, वाई सेंसिटिविटी भी कहते हैं। बेटा आपको लग रहा होगा हमें सब कुछ आता है, बिल्कुल आपको आता है कि हमने ओ लेवल में पढ़ा हुआ है। मैं ओ लेवल में बिल्कुल ऐसे ही पढ़ाता हूँ जो ए लेवल्स का लेक्चर होता है। मोस्टली बच्चों को ये पूरा आर्टिकल आता है जिन्होंने ओ लेवल में सही तरह पढ़ा हुआ है, जिन्होंने नहीं पढ़ा हुआ मैं दोबारा बता रहा हूँ, आप बोर ना हो जिनको आता है। हाँ जी, वाई एक्सिस के स्केल को बोलते हैं वाई गेन और वोल्टेज गेन और वाई सेंसिटिविटी। और बेटा ये जो होता है वाई सेंसिटिविटी, ये ऐसे होता है, वाई गेन अगर आपको यूँ गिवन है, Y gain is equal to ten V centimetre minus one. क्या मतलब है इसका कि एक सेंटीमीटर अलोंग वाई एक्सिस कितनी वोल्टेज चेंज के इक्वल है? टेन के इक्वल है। मतलब ये है कि अगर तुमने यहाँ पे लिखी हुई है जीरो, मैं ये इधर लिख देता हूँ, मैं यहाँ पे जीरो वोल्ट है तो ये टेन होगी, ये ट्वेंटी होगी, ये थर्टी होगी, ये फोर्टी होगी, ये माइनस टेन होगी, ये माइनस ट्वेंटी होगी, ये माइनस थर्टी होगी। Y gain, the scale of Y axis, कि एक डब्बा वाई एक्सिस के अलोंग कितनी वोल्टेज चेंज के इक्वल है, ये कौन बताता है? The scale of Y axis, the scale of Y axis. तो वाई एक्सिस के स्केल को बोलते हैं voltage gain, Y gain, Y sensitivity. ठीक है जी। अब इस पे रीडिंग कैसे लेते हैं, अब एक ग्राफ बनाते हैं, देखते हैं इस पे रीडिंग कैसे लेते हैं। तो मैंने आपको क्या बताया, सीआरओ एक डब्बा होता है, एक मशीन होती है जो हमें ग्राफ बना के देता है, ग्राफ बना के देता है। उस ग्राफ को यूज करते हुए हम क्या बना सकते हैं, we, we, हम क्या फाइंड आउट कर सकते हैं, we can find the time और time period, we can find the, we can find the voltage और peak voltage, and we by using time period we can calculate frequency. हम फ्रीक्वेंसी कैलकुलेट कर सकते हैं, सीआरओ पे हम फ्रीक्वेंसी कैलकुलेट कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल जी ये वेव बनी हुई है आपके सीआरओ के ऊपर, यूँ करके वेव बनी हुई है। अब आपको बनानी पड़ेगी, डब्बा बनाना पड़ेगा सीआरओ पे, बॉक्सेस बनाएँ, प्लीज ड्रॉ करें जल्दी से, रीडिंग लेनी है अब आपने। आपकी जो पेपर की लाइंस है ना, वो एक डब्बा बन गया, बस ये वर्टिकल लाइंस लगा लें, हॉरिजॉन्टल लाइंस वही हैं, और ऐसी वेव बनाएँ। आपको एक वेव गिवन है जी, और साथ में गिवन है आपको time base, time base settings आपको गिवन है ट्वेंटी माइक्रोसेकेंड पर सेंटीमीटर, और वाई गेन गिवन है आपको, Y gain, Y gain given है फिफ्टी मिली वोल्ट पर डिवीजन।
ऐसे गिवन है। जी, अब ये वेव है, हमें इसकी टाइम पीरियड बताना है, हमें इसकी फ्रीक्वेंसी बतानी है और हमें इसका क्या बताना है? Time period, frequency and peak voltage. Red वाला ग्रे पे नजर नहीं आ रहा प्रॉपरली, आ रहा है वो, वो दोबारा वो ब्लर हो रहा है ना,
हाँ हाँ
है ना। वाई गेन सेटिंग्स मैं किसी और कलर से ट्राई करूं, इसी को फेर देता हूं। यूं है वेव बेटा, मैंने वाइट भी ट्राई किया है। जी बेटा, find the peak voltage, find the time period, ये भी ऐसे नजर आ रहा है,
डार्क है थोड़ा सा मोटा मोटा हो जाए थोड़ा सा डार्क।
हैं? हाँ, ये इसमें मोटा हो नहीं सकता, ये यूं है यार, एक डब्बा। जल्दी से ड्रॉ करें और आंसर बताएं। जी जनाब, इतनी लेट आ रहे हो तुम लोग जॉब ज्वाइन कर रहे हो बेटा, समझ में नहीं आएंगी चीजें। हाँ जी, सबसे पहले मैं क्या काम करूंगा, ये वेव गिवन है तो मैं देखूंगा इसकी मीन पोजीशन क्या है। ये, ये सेंटर वाली लाइन होती है ना, ये मीन पोजीशन होती है, ये वाली लाइन ये मीन पोजीशन होती है, मीन पोजीशन। ये वोल्टेज का जीरो लेवल आमतौर पे अज्यूम करते हैं अगर आपको गिवन ना हो। ये वोल्टेज का जीरो लेवल है, ये वोल्टेज का जीरो लेवल होता है जो मीन पोजीशन होती है, मीन पो-, अगर तो आपको कोई और गिवन है कि वोल्टेज का लोअर लेवल ये है या ये है गिवन है, फिर तो और बात है, नहीं गिवन तो सेंटर को मीन पोजीशन अज्यूम करेंगे। अच्छा, अब क्या है, अब लिख दूंगा what is Y gain setting, मैं वैल्यूज कैलिब्रेट कर दूंगा, I will calibrate the values. तो वाई गेन सेटिंग क्या है, 50 वोल्ट पर डिवीजन, एक डब्बा 50 के इक्वल है, तो यहां से अगर जीरो है तो यहां पे क्या होगा, यहां पे होगा 50, यहां पे होगा 100, यहां पे होगा माइनस फिफ्टी, यहां पे होगा माइनस हंड्रेड। तो what is peak voltage, इसकी पीक वोल्टेज कितनी है, इसकी पीक वोल्टेज ये है जी 50 है, एक डब्बा है, एक डब्बा, इसका एम्पलीट्यूड कितना है, वन बॉक्स, एम्पलीट्यूड वन बॉक्स है, और वाई एक्सिस के अलोंग वन बॉक्स किसके इक्वल है, 50 मिली वोल्ट के इक्वल है। जुबानी भी बता सकते हैं, इसका एम्पलीट्यूड 1 है, एक डब्बा 50 के इक्वल है, तो पीक वोल्टेज कितनी है, 50 मिली वोल्ट। पीक वोल्टेज कितनी है, 50 मिली वोल्ट। तो उसकी पीक वोल्टेज आ गई। What is peak voltage, peak voltage is equal to 50 milli volt, 50 milli volt, peak voltage 50 है।
एक एम्पलीट्यूड है ना इसका। अच्छा बेटा, अब, अब आ जाते हैं टाइम एक्सिस के ऊपर। अब हम निकालते हैं टाइम पीरियड, कितने टाइम में वेव कंप्लीट हो रही है, वेव कितने टाइम में कंप्लीट हो रही है। तो आप देख सकते हो वेव कितने टाइम में कंप्लीट हो रही है। एक कंप्लीट साइकिल, एक क्रस्ट, ये कंप्लीट क्रस्ट और ये ट्रफ कितने डब्बों में फिट आ रहा है, यहाँ से लेके यहाँ तक दो डब्बों में फिट आ रहा है। एक वेव दो डब्बों में फिट आ रही है। और एक डब्बा कितने टाइम चेंज के इक्वल है, what is time based setting, एक डब्बा ट्वेंटी के इक्वल है, मतलब यहाँ पे जीरो है तो ये ट्वेंटी है, ये फोर्टी है, ये सिक्सटी है। तो what is time period, time period is forty microseconds, forty microsecond. एक दो डब्बों में वेव कंप्लीट हो रही है। The wave is completed in two boxes. आपका जो वेव है कितने डब्बों में कंप्लीट हो रही है, दो बॉक्सेस में। और एक बॉक्स कितने टाइम के इक्वल है, ट्वेंटी। लिखा हुआ है ना टाइम बेस्ड सेटिंग्स, ट्वेंटी माइक्रोसेकेंड्स। तो दो बॉक्स किसके इक्वल होगा, फोर्टी माइक्रोसेकेंड। तो टाइम पीरियड आपके पास आ गया forty into ten power minus six seconds. नजर आ रहा है, forty microsecond, forty into ten power minus six microseconds. अच्छा बेटा, अब क्या रह गया, अब रहेगी फ्रीक्वेंसी। फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला हमें पता है क्या होता है। फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला, फ्रीक्वेंसी होता है one over time period. Frequency is one over time period. तो फ्रीक्वेंसी निकाल रहा हूं मैं, frequency is equal to one over time period. तो one over forty into ten power minus six, ten power minus six ऊपर जाके क्या बन जाएगा, ten power plus six, one million को फोर्टी पे डिवाइड कर दें तो क्या आ जाएगा, टेन पावर सिक्स ऊपर चला जाएगा ना, power one two three four five six divide by forty, ये फोर्टी से कट के twenty five, two fifty thousand, two fifty thousand, two fifty thousand kilo hertz, ऐसे भी लिख सकते हैं, टू फिफ्टी थाउजेंड भी लिख सकते हैं, टू फिफ्टी किलो हर्ट्ज भी लिख सकते हैं। ये बेटा
पीक वोल्टेज रिपीट कर दें।
पीक वोल्टेज क्या होती है बेटा, peak voltage, maximum voltage, peak कहाँ है, ये है ना टॉप, टॉप होता है ना पीक वोल्टेज, ये पीक वोल्टेज है मेरा बेटा, पीक वोल्टेज, मैक्सिमम वोल्टेज। ये ग्राफ मैक्सिमम किस हाइट तक आ रहा है, इसका एम्पलीट्यूड कितना है, इस वेव का एम्पलीट्यूड कितना है, इसको बोलते हैं पीक वोल्टेज। तो कितना है जी, एक डब्बा है। ओके, एक और करेंगे, अभी हो जाएगी प्रैक्टिस, don't you worry. अगर ये वेव होती, फॉर एग्जांपल इसी पे बना देता हूँ, आप मुझे जुबानी बताएं जो मुझसे पूछ रहे हैं पीक वोल्टेज क्या है। अगर ये वेव होती बेटा, ये, ये वेव होती, कितने? एक, दो, तीन। ये बना रहा हूं वेव, ये वाली, ये वाली देखो जरा वेव। अगर ये वेव होती, इसकी पीक वोल्टेज क्या होती? What is peak voltage? आप कहते हैं ये है जी पीक वोल्टेज। कितने डब्बे ऊपर है? एक, दो, तीन डब्बे ऊपर है, तीन बॉक्सेस ऊपर है। एक बॉक्स किसके इक्वल है? 50 मिली वोल्ट के। तो तीन किसके इक्वल होगा? 150। इसकी पीक वोल्टेज कितनी होगी? 150 मिली वोल्ट। पीक वोल्टेज में तो maximum voltage, peak voltage mean maximum voltage. इस तरीके से निकाल सकते हैं बेटा। और करते हैं, और करते हैं क्वेश्चन। अब मैं वेव ड्रॉ कर रहा हूं, आपने मुझे बताना है, ठीक है? एक और, एक और कर रहा हूं जी मेरा बेटा। नेक्स्ट वेव ड्रॉ किए। आपको क्या क्या गिवन है? हमें टाइम बेस गिवन है, इसलिए तो नहीं आ रहा। ओहो, हमें टाइम बेस गिवन है। टाइम बेस कितना है जी? 10 मिली सेकेंड्स पर डिवीजन। और वाई सेंसिटिविटी क्या गिवन है? वाई गेन क्या गिवन है? वाई गेन गिवन है 100 वोल्ट पर division. Ji, what is peak voltage, what is time period, what is frequency? What is peak voltage, what is time period, what is frequency? Hurry up बेटा, हरी अप, जल्दी से आंसर दिए। यहां तक तो ओ लेवल्स चल रहे हैं, ए लेवल में क्या आएगा बताता हूं मैं इसमें, एक्स्ट्रा क्या पूछेगा वो आपसे। ये हम ओ लेवल्स की प्रैक्टिस कर रहे हैं, ओ लेवल तक रिवाइज कर लिया मेरा बेटा। हम पढ़ रहे हैं C R O. How can we take reading on C R O, cathode ray oscilloscope. Time देखना बेटा,
Eleven fifty four.
Okay, ये टाइम है, टिम नहीं है, सॉरी जी जनाब। What is time base? Time base given है, टाइम पीरियड बताना है। What is time period now? Time period, तो टाइम पीरियड के लिए आप क्या चेक करोगे? कितने डब्बों में वेव कंप्लीट हो रही है। यहां से वेव स्टार्ट हो रही है, देखो यहां से वेव क्या हो रही है स्टार्ट, एक कंप्लीट क्रस्ट और एक कंप्लीट ट्रफ। कितने डब्बों में पूरा आ रहा है काउंट कर लें, 1 2 3 4 5 6 बॉक्सेस। ये जो पूरी वेव है 6 डब्बों में पूरी आ रही है ना, 6 डब्बों में पूरी आ रही है। एक डब्बा कितने टाइम के इक्वल है, एक बॉक्स कितने टाइम के इक्वल है, 10 मिली सेकेंड्स के। तो 6 डब्बे किसके इक्वल होगा, यहाँ पे आ जाएगा 60 मिली सेकेंड। नहीं तो आप लिख भी सकते हो, यहाँ पे 0 लिख लो, यहाँ पे 10 लिख लो, यहाँ पे 20 लिख लो, यहाँ पे 30 लिख लो, 40 50 60। तो टाइम पीरियड कितना आ गया बेटा, what is time period is 60 milli second या 60 ओवर 1000 सेकेंड्स।
तो हमने चेक करना है कि एक वेव कितने टाइम में खत्म हो रही है। तो आंसर आ गया 60 मिली सेकेंड्स ना 0.06 सेकेंड्स कर सकते हो तुम लोग। Now what is frequency? Frequency कैसे निकालेंगे? इसको उल्टा कर देंगे। फ्रीक्वेंसी के लिए क्या करेंगे बेटा? फ्रीक्वेंसी के लिए इसको इन्वर्ट कर देंगे। तो what is frequency? 1000 over 60। इसका रेसिप्रोकल ले लेंगे, ये कैंसिल हो गया, जो भी आंसर आएगा 16.7 ऑलमोस्ट हर्ट्ज, ये हो गया। अच्छा बेटा, उसके बाद लास्ट क्या रह गया? Peak voltage. What is peak voltage? Peak voltage के लिए क्या देखेंगे? एक्स एक्सिस देखेंगे, वाई एक्सिस देखेंगे। वोल्टेज कौन से एक्सिस पर होती है? वाई एक्सिस पे। तो आप देखोगे इसका एम्पलीट्यूड कितना है, कितने डब्बे है इसका एम्पलीट्यूड? ये है जी इसका एम्पलीट्यूड, दो बॉक्सेस। इसकी पीक वोल्टेज, इसका एम्पलीट्यूड कितना है? दो बॉक्सेस है। एक बॉक्स किसके इक्वल है? एक बॉक्स किसके इक्वल है? 100 के इक्वल है। मतलब यहाँ पे, यहाँ पे जीरो लिखा हुआ है, तो यहाँ पे क्या लिखा होगा? 100, यहाँ पे क्या लिखा होगा? 200। तो what is peak voltage? 200 volt. What is peak voltage? 200 volt. अब बेटा एग्जामिनर क्या पूछेगा आपसे? एग्जामिनर कहता है जी ये एक वेव है, हमने टाइम बेस्ड सेटिंग्स को चेंज कर दिया। हमने टाइम बेस्ड सेटिंग्स पहले कितनी थी? पहले थी जी 10 मिली सेकेंड्स, हमने 20 कर दी, हमने 30 कर दी, हमने 5 कर दी, तो वेव पे क्या असर पड़ेगा बताओ? टाइम बेस की नॉब घुमाने से क्या वेव की फ्रीक्वेंसी टाइम पीरियड चेंज हो जाएगा? नहीं, नॉब घुमाने से चेंज नहीं होगा, ये तो सोर्स पे डिपेंड करती है फ्रीक्वेंसी। तो बेटा अगर हम नॉब घुमाएँगे तो वेव या तो हमें श्रिंक्ड नजर आएगी या हमें स्ट्रेच्ड नजर आएगी। तो एक चीज को रट्टा मार लें, किसी भी ग्राफ पे हर जगह पे एप्लीकेबल है, किसी भी ग्राफ का जो साइज होता है वो स्केल के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। मैं लिख देता हूं यहां पे, very important, very important, size is inversely proportional to scale. ये बड़ा इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन दे रहा हूं मैं आपको। Size is inversely proportional to scale. किसी भी ग्राफ का जो साइज होता है वो स्केल के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। अगर आप बड़ा स्केल चूज करेंगे तो ग्राफ छोटा बनेगा, अगर छोटा स्केल चूज करेंगे तो ग्राफ बड़ा बनेगा। देखो मैं आपको एग्जांपल देता हूं, ये मैं नेक्स्ट क्लास में आपको समझाऊंगा, अभी आपको समझ में नहीं आएगा मुझे पता है, लेकिन कोशिश कर रहा हूं। फॉर एग्जाम्पल यहां पे स्केल कितना था? यहां पे स्केल था 10 मिली सेकेंड्स। यहां पे स्केल कितना था? 10 मिली सेकेंड्स। अच्छा, अब मैंने 10 से इसको कितना कर दिया? मैंने 10 से 20 कर दिया, इसको मल्टीप्लाई बाय 2 कर दिया। जब ये मल्टीप्लाई बाय 2 होगा तो साइज क्या हो जाएगा? डिवाइडेड बाय 2। क्या मतलब? जब स्केल 10 से 20 होगा, पहले 10 मिली सेकेंड्स था ना, 10 से 20 हो गया, डबल हो गया, तो वेव क्या हो जाएगी? एक्स एक्सिस का स्केल हुआ है ना, तो एक्स एक्सिस के अलोंग श्रिंक या स्ट्रेच होगी, स्ट्रेच या श्रिंक होगी एक्स एक्सिस के अलोंग। जब स्केल छोटा करूंगा तो स्ट्रेच हो जाएगी एक्स एक्सिस के अलोंग, टाइम बेस की बात कर रहा हूं। और जब स्केल बड़ा करूंगा तो जो श्रिंक हो जाएगी एक्स एक्सिस के अलोंग। तो अब मैं क्या कर रहा हूं, टेन से ट्वेंटी कर रहा हूँ ना, स्केल बढ़ा रहा हूँ ना, एक्स एक्सिस का स्केल बढ़ा रहा हूँ ना, तो वेव श्रिंक हो जाएगी। पहले कितने डब्बों में पूरी आ रही थी? एक, दो, तीन, चार, पांच, छह बॉक्सेस में पूरी आ रही थी। पहले सिक्सटी छह डब्बों में पूरा आता था। एक डब्बा टेन के इक्वल था तो सिक्सटी छह डब्बों में पूरा आता था। अब एक डब्बा ट्वेंटी के इक्वल हो गया है तो सिक्सटी तीन डब्बों में पूरा आ जाएगा, तो आपकी वेव तीन डब्बों के अंदर श्रिंक हो जाएगी। सोचेंगे तो समझ में आ जाएगा। हमने स्केल इंक्रीज कर दिया है। पहले स्केल कितना था? टेन मिली सेकेंड पर सेंटीमीटर। अब स्केल कितना कर दिया है? ट्वेंटी मिली सेकेंड पर सेंटीमीटर। मैंने स्केल को डबल कर दिया है तो वेव आधी हो जाएगी एक्स एक्सिस के अलोंग। सिमिलरली अगर मैं वाई एक्सिस के स्केल से पंगा लूंगा, वाई गेन की नॉब, नॉब्स होती है ना, नॉब को घुमाऊंगा तो स्केल स्ट्रेच या श्रिंक होगा वाई एक्सिस के अलोंग। क्या मतलब? अगर मैंने वाई एक्सिस का स्केल कितना था? हंड्रेड वोल्ट पर डिवीजन, हंड्रेड वोल्ट पर डिवीजन था ना, और इसकी पीक वोल्टेज टू हंड्रेड थी, वो दो डब्बों में पूरी हो रही थी। हंड्रेड का एक डब्बा था तो टू हंड्रेड के दो डब्बे होंगे ना। अब मैंने स्केल को चेंज कर दिया, मैंने स्केल को कर दिया, कितना कर दिया जी? फिफ्टी वोल्ट पर डिवीजन। मैंने स्केल छोटा कर दिया, स्केल को टू पे डिवाइड कर दिया, तो साइज क्या हो जाएगा? टू से मल्टीप्लाई हो जाएगा। साइज क्या हो जाएगा? टू से मल्टीप्लाई हो जाएगा। वेव स्ट्रेच हो जाएगी वाई एक्सिस के अलोंग। देखो ना, इसकी पीक वोल्टेज टू हंड्रेड है ना, पहले स्केल क्या था? हंड्रेड, टू हंड्रेड दो डब्बों में पूरी होती थी। अब मैंने क्या कर दिया है? अब मैंने फिफ्टी कर दिया, फिफ्टी। अब फिफ्टी दो डब्बों में पूरा नहीं आएगा, फिफ्टी चार डब्बों में पूरा आएगा। आपकी वेव पहले इसका एम्पलीट्यूड टू बॉक्सेस था, अब इसका एम्पलीट्यूड कितना हो जाएगा? फोर बॉक्सेस। तो हमने इसकी प्रैक्टिस करनी है। एक तो आपको इस तरह के क्वेश्चन आएंगे कि वेव की क्या शक्ल नजर आएगी if you turn the time base settings, if you increase the time base setting, तो आप कहेंगे इंक्रीज करें तो वेव श्रिंक होगी, if you decrease the time base setting तो वेव स्ट्रेच होगी, if you increase the Y gain setting तो यूं श्रिंक हो जाएगी। तो आपको ये पता होना चाहिए। दूसरा क्या होगा, या तो स्केल चेंज करेगा। तीन चीजें होती है ना इसमें। अभी क्या है, आपको शेप गिवन है और स्केल गिवन है, आप क्या बता रहे हो, वैल्यूज बता रहे हो, टाइम पीरियड की, फ्रीक्वेंसी की, पीक वोल्टेज की। कभी-कभी आपको क्या गिवन होगा, आपको पीक वोल्टेज गिवन होगी, आपको ग्राफ गिवन होगा, आपको स्केल बताना होगा कि पूछेगा what is Y gain settings. मतलब तीन चीजें हैं ना, तीन चीजें क्या हैं, ग्राफ, वेव, इसकी क्या है सेटिंग्स, और तीसरी चीज क्या है इसकी फ्रीक्वेंसी, टाइम पीरियड, वैल्यूज। इन तीन में से दो चीजें गिवन होंगी, तीसरी आपको ड्रॉ करनी होगी। ओ लेवल में आपको ग्राफ भी गिवन था, आपको सेटिंग्स भी गिवन थी, आपको क्या बताना था, टाइम पीरियड, फ्रीक्वेंसी। यहाँ पे टाइम पीरियड गिवन होगा, टाइम पीरियड फ्रीक्वेंसी गिवन होगी, और आपको क्या क्या वेव ड्रॉ करें। या वेव गिवन होगी, टाइम पीरियड गिवन होगा, आपसे क्या क्या फ्रीक्वेंसी बताएं। या फ्रीक्वेंसी गिवन होगी और सेटिंग गिवन होगी, आपको क्या क्या ग्राफ बनाना। मतलब तीन में से दो चीजें गिवन होगी, एक आपको बनानी पड़ेगी। तो हमने नेक्स्ट क्लास में इसकी प्रैक्टिस करनी है। तो नेक्स्ट क्लास में मैं आपको जूम आईडी वगैरह भी भेज दूंगा। हम कोशिश करेंगे कि अपने थर्टी फोर्टी मिनट्स, आ, बोलने पे गुजार दें और उस पर भी रिवाइज करा दें। तो जिन बच्चों को बहुत शौक है जूम पे पढ़ने का, उनकी ख्वाहिश भी पूरी हो जाए और वो, वो ठंडे हो जाएं। सुनो, फिर आप मुझे कहेंगे तो सर यहीं पढ़ाया करें। Thank you students.